देखिए राजीव जी, मैं दोनों सिनेरियो पे अपना अपनी अपने विचार रखता हूँ और और विशुद्ध राजनीतिक बात करते हैं। मैं धनंजय जी की बात से सहमत हूँ कि राज, rahul gandhi का इस वक्त जो राजनीतिक कद है वो पार्टी अध्यक्ष से ऊपर है और वो केवल कांग्रेस के ही नहीं, इस वक्त जो पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम है उसमें बहुत कम लोग हैं जिसमें सबसे बड़े और सबसे प्रभावी नेता जो है वो rahul gandhi है, जो कॉन्शियस कीपर है देश के, देश की अंतरात्मा की आवाज़ जिसको आप कह सकते हैं। उसमें rahul gandhi के बाद जिनका नंबर आता है वो स्टालिन है या उद्धव ठाकरे को मैं मानूंगा। तो इस वक्त दूसरी की देखिए राजनीति बहुत ही मतलब मैं कहूँगा कि एक निर्दयी खेल है बहुत, उसमें बहुत संभावना जो है मूल्यों की और नैतिकता की नहीं होती है और राजनीति पवेलियन से बैठ के भी नहीं हो पाती है, मैदान में उतरना पड़ता है। और जिस तरीके की राजनीति अभी है जिसमें कि एजेंसीज, मीडिया, पैसा, मसल, तमाम तरीके की चीज़ें, अपराध, तमाम सब एकदम जिसको कहें कि खुला खेल है, उस खुले खेल में आ, जिसकी बात आप कर रहे हैं सत्ता में कंट्रोल होने की, उसका अहमियत बढ़ जाती है कि एक व्यक्ति जिसके पास पार्टी की अध्यक्षता भी है और जिसके पास समर्थन भी है देश के बाकी लोगों का और अपनी पार्टी का भी, तो वो ताकतवर एक ऑप्शन मिलता है देश को। दूसरी बात देखिए, rahul gandhi अध्यक्ष ना बने इसके लिए बीजेपी और खासकर मोदी साहब की तरफ से बहुत प्रयास चलते रहे, जिसमें सबसे ताज़ा प्रयास आपने गुलाम नबी आज़ाद के इस्तीफे का देखा। उसके अंदर जैसे मैंने पहले कहा कि अभी भी बीजेपी के कांग्रेस के अंदर भी एक बीजेपी मौजूद है जिसको लेकर कांग्रेस के अध्यक्ष पद की प्रक्रिया को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं। वो जवाब लंबा हो जाएगा, लेकिन मैं पहले राजनीति में बात करता हूँ। अब अगर rahul gandhi इसको रिफ्यूज करते हैं तो उनकी इमेज क्या जाएगी? उनकी इमेज जाएगी रिलेक्टेंट हैं, यही आरोप लग रहा है। तमाम सारे विश्लेषक ये बात कहते हैं कि rahul gandhi पीछे हटते हैं, रिलेक्टेंट पॉलिटिशियन है, और ये पदयात्रा के बीच में ये संदेश जाएगा और सारा फोकस डिबेट नए अध्यक्ष और राजीव rahul gandhi की रिलेक्टेंट इमेज पे जाएगा। अब अगर rahul gandhi इसको एक्सेप्ट करते हैं और कहते हैं कि वो भरेंगे, नॉमिनेशन होता है, चुनाव भी होता है। अब अगर rahul gandhi उस बीच अक्टूबर के तीसरे सप्ताह में अध्यक्ष पद घोषित होता है और उस वक्त कर्नाटक से होकर यात्रा गुजर रही होगी, तो इस यात्रा का असर दस गुना बढ़ जाएगा। congress के लोगों में, मीडिया में, तमाम जगह वो जो पिछले चार पाँच साल से एक कोशिशें हो रही हैं, वो कोशिशें नाकाम हो जाएंगी और ये एक बिल्कुल नया नई जान इस यात्रा में आ जाएगी। तो इस लिहाज से उनको बनना चाहिए। दूसरी चीज़ कि rahul gandhi की अभी उम्र जो है वो बगैर राजनीतिक सत्ता के कॉन्शियस कीपर बनने की नहीं है। मतलब उनको अगर जयप्रकाश नारायण या बर्नी सैंडर्स बनना है तो वो उसके लिए अभी काफ़ी उम्र पड़ी है उनके लिए। और <laughs> वो, वो दूस, दूसरी बात राजीव जी, बहुत महत्वपूर्ण ये बात है कि पिछले पाँच सात आठ साल में, और प्रक्रिया उसके पहले से शुरू हुई थी, लेकिन पिछले सात आठ साल में देश बहुत तेज़ी से कई आयामों में पीछे गया है। लोकतंत्र लोकतंत्र में, प्रेस फ्रीडम में, आर्थिक स्थिति में, सामाजिक बराबरी में, नफरत, देश में एक राष्ट्रीय एकता के मामले पे, कई चीज़ों पे, नैतिक मूल्यों के मामले में, कई चीज़ों के मामले में देश बहुत पीछे गया है और देश को एक नई दिशा की आवश्यकता है, नई सोच की आवश्यकता है। और वो क्लैरिटी मैं जितनी rahul gandhi में देखता हूँ किसी और नेता में नहीं देखता हूँ। शायद स्टालिन जैसा नेता अगर नॉर्थ में होता, पूरब में होता, तो वो क्लैरिटी उनमें स्टालिन में है, लेकिन राष्ट्रव्यापी स्तर पर rahul gandhi के अंदर जो क्लैरिटी है, जिस तरीके के रिफॉर्म्स होने चाहिए, जिस तरीके की राजनीति होनी चाहिए, वो इस वक्त केवल rahul gandhi दे सकते हैं। और अगर ये नहीं हुआ तो आप समझिए कि देश की जो स्थिति है अभी, और दो हज़ार चौबीस के बाद जिसकी मीनू जी बात कर रही थी कि डिलिमिटेशन दो हज़ार छब्बीस में ड्यू है, उसके बाद क्या होगा, तो उसकी कल्पना ही हम लोग कर सकते हैं केवल। और उसका ऐसा नहीं कि वो होगा तो एक तरफा होगा, उसका प्रतिकार भी होगा।
और वो प्रतिकार बहुत तकलीफदेह होगा देश के लिए। तो इन तमाम वजह से मुझे लगता है कि rahul gandhi को जो है वो अध्यक्ष पद लेना चाहिए। हालांकि वो माइक्रो मैनेजमेंट वाले व्यक्ति नहीं है, वो सिस्टम है अध्यक्ष पद, और वो वो एक लीडरशिप है उनके अंदर, वो माइक्रो मैनेजमेंट वाले व्यक्ति नहीं है। लेकिन फिर भी क्योंकि इस वक्त जो है राजनीतिक कारणों से उनको ये ये चीज़, ये चुनौती स्वीकार करनी चाहिए, तभी ये दो हज़ार चौबीस का जो रास्ता है वो विपक्ष के लिए आसान होगा।
दो हज़ार चौबीस का रास्ता विपक्ष के लिए आसान होगा और इसके लिए अभी rahul gandhi को अध्यक्ष पद स्वीकार करना चाहिए, ये कहना है प्रशांत टंडन जी का। मीनू जी का कहना है कि शायद वो अध्यक्ष पद स्वीकार नहीं करेंगे। तो देखिए, एक चर्चा हम अभी कर रहे थे पिछले एक घंटे से और उस चर्चा के में के कई आयाम, कई पहलू निकल के सामने आते हैं और वो ज़रूरी भी है कि जब पांच विद्वान हमारे साथ बैठे हों तो बातें आएंगी ही, और ऐसी कुछ बातें आती हैं जो हम जब बैठते हैं चर्चा करने के लिए तो कुछ और सोच के बैठते हैं और बाद में कुछ और चीज़ें निकल के आती हैं। अभी एक बहुत वाजिब बात यहाँ रख रहे थे हमारे साथी प्रशांत टंडन जी की, जो उम्र है rahul gandhi की, वो उम्र, इस उम्र में बहुत सारी चुनौतियां हैं और उन चुनौतियों को भी अभी स्वीकार कर लेना चाहिए। उन चुनौतियों में से एक चुनौती अध्यक्ष पद की भी है कि आप अध्यक्ष पद स्वीकार करते हुए इस यात्रा को, अगर मेरा पर्सनल व्यू मैं देना चाहता हूं और पहले भी बोल चुका हूं कि इस यात्रा के दौरान अगर rahul gandhi अध्यक्ष नहीं बनते हैं, क्योंकि अगले महीने सत्रह उन्नीस तारीख को घोषणा होना है अध्यक्ष पद अध्यक्ष का कि कौन बनेगा congress का अध्यक्ष, और उस दिन अगर किसी और नाम की घोषणा होती है तो ये तय मानिए कि उसका असर इस यात्रा पर पड़ेगा, क्योंकि ये यात्रा congress की कम और rahul gandhi की ज़्यादा मानी जा रही है। और जो विजुअल्स आ रहे हैं रोज सुबह live.